हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका RS Classes में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आज पूरे दिन में जो भी अपडेट आए हैं उनके रिलेटेड, और जितने भी अपडेट के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ उनके बारे में नहीं बताऊंगी। जो जो यूनिवर्सिटी के अपडेट्स रह गए हैं जो मैं पुरानी वीडियोस में नहीं बता पाई हूँ वही बताऊंगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ऑफिशियल साइट्स पे लेके चलती हूँ, जिस जिसके जो नोटिफिकेशन आए हैं साथ में हम उनको पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि नोटिफिकेशन में लिखा क्या है। सबसे पहले हम central university of Kerala की ऑफिशियल साइट पे आए हैं जो है C U K Kerala dot A C dot in. तो यहाँ पर जब हम थोड़ा नीचे चलते हैं तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया है, ये वाला, तो इसको हम पढ़ लेते हैं। Notification procedure regarding online counselling for admission. तो इस पर क्या लिखा है इसमें देख लेते हैं। तो इस पर लिखा है online counselling for admission procedure, candidate who have applied for admission to various program in CUKER and appear for CUCET 2020 are hereby informed that they have to participate in online counseling procedure which will commence after the declaration of CUCET 2020 result. Those who register themselves in online counseling portal only will be considered for drawing the final merit list from which admission will be offered on merit and following GOI reservation norms. The link for online counseling portal will be uploaded in university website under admission after the declaration of CUCET result. तो इन्होंने यहाँ पर ये लिखा है कि पहले रजिस्ट्रेशन होगी और जो बच्चे रजिस्ट्रेशन करवाएंगे सिर्फ वही जो है उन्हीं के नाम merit list में, फाइनल merit list में आएंगे जिनके बेसिस पे एडमिशन होगी। तो केरला का जो हमारा फॉर्मेट रहेगा इसमें ये होगा कि पहले इसमें रजिस्ट्रेशन होगी, रजिस्ट्रेशन के बाद इसमें फिर एक merit list बनेगी और merit list में जिन जिन का नाम होगा उनकी एडमिशन्स हो जाएंगी। ठीक है, जैसे मैंने पहले बोला आधों में पहले रजिस्ट्रेशन हो रही है और आधों में पहले merit list आ रही है। तो केरला ने क्लियर कर दिया है कि उनकी पहले रजिस्ट्रेशन होगी और बाद में जो है वो, अ, merit list बनेगी और जो रजिस्ट्रेशन है वो जल्दी ही थोड़े दिनों में उसका जो पोर्टल है वो एक्टिव हो जाएगा और ये अपनी साइट पे डाल देंगे। ठीक है, जैसे ही, अ, ये पोर्टल हो जाता है तो मैं बता दूंगी। इसी तरीके से केरला के साथ साथ गुजरात के बारे में, तमिलनाडु के बारे में, इनके बारे में मैंने कल की वीडियो में बता दिया था। इनका भी ऐसा ही नोटिफिकेशन आया है जिसमें इन्होंने बोला है कि, अ, रजिस्ट्रेशन लिंक जो है वो थोड़े दिनों में ये अपनी साइट पे डाल देंगे। ठीक है, then उसके बाद और मैंने, अ, जिस यूनिवर्सिटीज़ का बताया है जिनमें से, अ, एक साउथ बिहार और एक पंजाब, इनकी merit list पहले आ रही है और रजिस्ट्रेशन बाद में हो रही है। बाकी, अ, जो, अ, राजस्थान के बच्चे हैं उनके लिए जो परसेंटाइल है वो आ चुकी है। परसेंटाइल जो है वो आप अकेले नहीं निकाल सकते हो, परसेंटाइल जो है वो यूनिवर्सिटी वालों ने आपको निकाल के दी है, क्योंकि परसेंटाइल निकालने के लिए आपको सभी बच्चों के स्कोर्स चाहिए होते हैं और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स चाहिए होते हैं, उसके बिना आप वो नहीं निकाल सकते। तो, अ, और सिर्फ, अ, जो, अ, रेज-।
सिर्फ जो रजिस्ट्रेशन है राजस्थान, उसके लिए उन्होंने रिस्ट्रिक्शन रखी है कि थर्टी परसेंटाइल से कम वाले जो है वो रजिस्टर नहीं करवा सकते, उनकी एडमि-, अगर करवा भी देते हैं तो उनकी एडमिशन को कंसीडर नहीं किया जाएगा, उनको एडमिशन नहीं दी जाएगी। बाकी अगर आपके टेन ट्वेंटी जितने भी नंबर हैं आप बाकी यूनिवर्सिटीज़ के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जैसे ही कोई भी नोटिफिकेशन आता है मैं आपको बता देती हूँ। तो आप मुझे बार बार जो कमेंट्स में लिखते हैं मैम इस यूनिवर्सिटी का बताओ, इस यूनिवर्सिटी का बताओ, बच्चे जब आ जाएगा तो मैं बता दूँगी, जब आया ही नहीं है तो मैं कैसे बताऊँ। तो, अ, बहुत सारे कमेंट्स हो जाते हैं, कमेंट्स को रिप्लाई करना, देन Telegram group पे रिप्लाई करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आप कोशिश क्या करिए कि आपको अगर किसी बच्चे के कमेंट का आंसर पता है तो उसको वहीं रिप्लाई दे दो ताकि उसकी हेल्प हो जाए, ठीक है। और कुछ बच्चे फॉर्म के रिलेटेड पूछ रहे हैं कि मैम मेरे फॉर्म, फॉर्म में इस तरीके से प्रॉब्लम हो रही है, तो, अ, जो मैंने फॉर्म नहीं फिल किया मुझे नहीं पता उसमें क्या-क्या चीज़ें मांग रहे हैं। जो कुछ बच्चे मुझे दिखाते हैं कि मैम ये इस तरीके का है, तो मुझे वहीं से पता चलता है क्योंकि मैंने खुद फॉर्म नहीं फिल किया है। तो जिन बच्चों ने ऑलरेडी फॉर्म फिल किया ना, आप उनसे हेल्प लेने की कोशिश करो, वो बेटर आपको हेल्प कर पाएंगे। तो Telegram group में वैसे मैक्सिमम बच्चे हेल्प कर देते हैं, तो ये मेरी रिक्वेस्ट है जो बच्चे भी ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ एक दूसरे की हेल्प कर दिया करो। अगर आपने फॉर्म फिल किया हुआ है तो दूसरों को हेल्प कर दिया करो, अगर आपको उनके किसी भी क्वेरी का आंसर पता होता है तो प्लीज़ उनकी हेल्प कर दिया करो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे करते भी हैं बट फिर भी मैं एक बार बोलना चाहती हूँ। देन एक और जो प्रॉब्लम बच्चों को आ रही है, हरियाणा की जो, अ, साइट है वहाँ पर प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है सब कुछ, एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह, उसके नीचे इन, अ, कंप्लीट आ जाता है, कंप्लीट एप्लीकेशन, ऊपर इनकम्प्लीट आ जाता है। तो इ-, इस चीज़ के लिए कमेंट भी मुझे बहुत सारे बच्चों ने की हैं। तो जो वो आता है ना, तो वो मुझे लगता है कुछ साइट में इशू है, वो प्रोसीजर आपका कंप्लीट हो गया है, वो ऊपर इनकम्प्लीट क्यों शो हो रहा है पता नहीं, बट मुझे लगता है वो प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है। बाकी जो अंडरटेकिंग के लिए बोल रहे हैं बच्चे, अगर आपकी ग्रेजुएशन की नहीं आई है, मार्कशीट नहीं आई है, तो आप उसकी जगह पे अंडरटेकिंग लिख दो। अंडरटेकिंग में कुछ नहीं होता, वो एक तरीके के एप्लीकेशन जैसी होती है जिसमें आपको ये लिखना होता है आप अभी वो डॉक्यूमेंट क्यों नहीं सबमिट करवा सकते, तो आपको बस उसमें रीज़न लिखना होता है और फिर वो आपको सबमिट करवा देनी होती है, मतलब वहाँ अपलोड कर देनी होती है, ठीक है। तो मेरे को जितना पता होता है मैं अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग आपको बेस्ट बताने की कोशिश करती हूँ। तो हो सकता है कि कुछ कहीं बार शायद मेरे को नहीं पता हो किसी चीज़ का, लेकिन अपने हिसाब से मैं आपको बेस्ट बताने की ही कोशिश करती हूँ। तो हम अब आगे बढ़ते हैं। ये नोटिफिकेशन केरला का था, इसी तरीके से गुजरात का आ गया, झारखंड का, आंध्र प्रदेश का, जम्मू कश्मीर का, इनका अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया मेरे पास। अगर मुझे पता चलेगा तो मैं बता दूंगी। अभी तक ऑफिशियल साइट पे कुछ भी अपलोड नहीं हुआ है। और जितना मुझे पता है जैसे ही रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन हो रहे हैं तो सारे यूनिवर्सिटी वाले खुद मैसेज कर रहे हैं बच्चों को कि इसका एडमि-, अ, जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो रही है, आप जो है अप्लाई कर दो। तो होपफुली जब बाकी यूनिवर्सिटीज़ के भी रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन हो जाएंगे तो वो आप सबको मैसेज कर देंगे।
तो ज़्यादा टेंशन मत लो, बस ऑफिशियल साइट पे टाइम टू टाइम विजिट करते चलो, ठीक है। तो आई होप अभी तक के जितने डाउट्स थे आपके मैंने क्लियर कर दिए हैं। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दो, मैं कोशिश करूँगी उसको रिप्लाई करने का। और Telegram group को ज्वाइन कर लो अगर नहीं किया है तो। और वहाँ पर सिर्फ आपको इसलिए नहीं ज्वाइन करना है कि आप वहाँ से अपनी मतलब हेल्प लोगे, आप बच्चों से सिर्फ अपनी हेल्प करोगे और बाकियों की नहीं करोगे। बच्चे ऐसा नहीं होगा, आप सबको एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ेगी। थोड़ा हेल्पफुल नेचर रखो अपना। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म पूरा हो गया है तो कोशिश करो आप बाकी बच्चों की हेल्प करो, ठीक है। तो बाकी कुछ डाउट रहता है तो आप पूछ लेना। अब हम चलते हैं अगली साइट पर। आई होप जितना मैंने अभी तक बोला ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। अब हम आए हैं central university ऑफ ओडिशा की साइट पे, जो C U O dot A C dot in है। तो इसमें जो है सुबह मैं आपको बोल रही थी कि मेरे से ये नहीं ओपन हो रहा है, तो मुझे लगा कि शायद मेरे ही नेट में प्रॉब्लम है, नहीं ओपन हो रहा है, लेकिन शायद वो काफ़ी बच्चों का नहीं हो रहा था ओपन। उस टाइम साइट में ही कुछ इशू था, क्योंकि मेरा ना ही साउथ बिहार का ओपन हो रहा था, ना ही उड़ीसा का ओपन हो रहा था, और बाकी साइट्स पे भी ओपन होने को टाइम लग रहा था। तो इसलिए मुझे लगा शायद मेरे नेटवर्क में इशू है, बट पता नहीं शायद नहीं था, वो साइट में कुछ इशू था। तो यहाँ पर ये देखो दो लिंक है, ये मैंने आपको सुबह भी बताए थे। तो इसको एक एक बार देख लेते हैं कि merit list किस हिसाब से आई है। उसके साथ ही फिर हम कुछ ई काउंसलिंग की बात करेंगे। अगर आपको कुछ भी डाउट है इसके रिलेटेड तो आपको ये उन्होंने हेल्प हेल्पलाइन नंबर दिया है, इस पर कॉल करके आप पूछ लेना, ठीक है। और अगर आपको किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए कोई डाउट है, अगर आपको उनको यही पूछना है कि जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो निकले हैं कि नहीं, आप तब भी उनको हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म अगर आए हैं कि नहीं। जैसे आप और यूनिवर्सिटीज़ का पूछ रहे हो ना, झारखंड का ले लो या जम्मू कश्मीर का ले लो, तो आप उनको कॉल कर लो, आपको नंबर मिल जाएगा, तो आप उनको कॉल करके उनको पूछ लो, ठीक है। और अगर काउंसलिंग के रिलेटेड डाउट है तो इस उड़ीसा की जो साइट पे ये नंबर है, तो जिन्होंने उड़ीसा के लिए अप्लाई किया वो इस पर कॉल करके काउंसलिंग के रिलेटेड जो भी डाउट है वो आप उनको पूछ लो। देन अब हम merit list पे ओपन कर लेते हैं। दो लिंक है, किसी पे भी क्लिक कर सकते हो। तो ये अब ओपन हो रहा है। तो जैसे कि ये देखो यहाँ पर लिस्ट है, अगर आपको बीए का देखना है, बीसीए का देखना है, इंटीग्रेटेड एमएससी मैथ्स है, इकोनॉमिक्स है, जिसका भी देखना है, तो मैं जो फर्स्ट है उसी को क्लिक करके देखती हूँ। तो पहले डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये डाउनलोड हो गया है और ओपन भी हो गया। तो यहाँ पर देखते हैं merit list का किस तरीके से है। यहाँ पर देखो सबसे पहले इन्होंने जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर इन्होंने कितने बच्चों की लिस्ट निकाली है, ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव बच्चों की लिस्ट निकाली है। अगर इनमें से आधे बच्चे एडमिशन लेते हैं, आधे बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं, तो फिर क्या होगा, फिर वो क्या करेंगे, बाकी के बच्चों के लिए सेकेंड लिस्ट में नाम निकालेंगे, ठीक है। उनको अपनी सीट्स फिल करनी है, जब तक पूरी सीट्स फिल नहीं हो जाती लिस्ट निकलती रहती है। तो अगर इनमें से कुछ बच्चे अपनी सीट छोड़ देते हैं, वो बीएड नहीं करना चाहते, उनको किसी और में अगर एडमिशन मिलती है तो वो ये छोड़ के उसमें एडमिशन ले सकते हैं और उसके बाद फिर लिस्ट निकल जाती है। तो यहाँ देख सकते हैं जो फर्स्ट स्टूडेंट है उसके मार्क्स हैं sixty eight point two five और जो हमारा लास्ट स्टूडेंट है उसके मार्क्स हैं fifty seven point seven five. तो आप देख सकते हो पहली लिस्ट में इतना नाम आया है। तो ये लास्ट फिफ्टी सेवन है तो कितना ही ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी फाइव तक चला जाएगा, इससे ज़्यादा नीचे तो नहीं जाएगा। तो फिर फोर्टी फाइव आपका जो है वो Cut off बन जाएगा two thousand nineteen B Ed Odisha के लिए, ठीक है। ये मैं एस्टिमेट आपको बता रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि पच्चीस बच्चे हैं, तो लास्ट फ़िलहाल के लिए fifty seven point seven five है। अब देखो आगे जो लिस्ट आती है उसमें लास्ट क्या आता है। Then उसके बाद ये ओबीसी के लिए है, तो ओबीसी के इन्होंने बच्चे लिए हैं हमारे पास सिक्सटीन, सिक्सटीन बच्चे लिए हैं, जिनमें से जो सबसे नीचे है उसके फिफ्टी फोर मार्क्स हैं। Then SC के लिए हाईएस्ट फिफ्टी फाइव है और जो लास्ट है उसके फोर्टी सेवन है, और एसटी के लिए हाईएस्ट फिफ्टी टू है और जो लोएस्ट है उसके फोर्टी सेवन है। Then E W S में हमारे फिफ्टी सेवन है और लास्ट वाले के फिफ्टी फाइव है। पी डब्ल्यू डी में दो ही है, fifty three and fifty. Kashmiri migrant में एक ही है जिसके ट्वेल्व मार्क्स हैं। Then उसके बाद डिफेंस के लिए दो हैं, एक फिफ्टी वन और एक फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो जितने भी बच्चे थे उनका मैंने आपको बता दिया यहाँ पर। अब यहाँ पर लिखा है कि जो रजिस्ट्रेशन होगी ना, क्योंकि मैं, मैंने बोला था ओडिशा के लिए जो है पहले merit list आएगी फिर रजिस्ट्रेशन, तो इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन दो दिन है, इस तरीके का यहाँ इन्होंने लिखा है। तो आज शायद रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गई थी। इधर ई काउंसलिंग का एक ऑप्शन था, पीछे था शायद से, तो यहाँ ई, ई काउंसलिंग का जहाँ पर ऑप्शन है ना, तो आपको वहाँ पर क्लिक करके, आपको वहाँ पर क्लिक करके आई थिंक वहाँ पर आपको क्लिक करके क्या करना है, uh, आपको वहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए फिल करना है, जितना मुझे पता है। आप कॉल करके पता कर लो, या फिर अगर किसी बच्चे ने ये काउंसलिंग का फॉर्म फिल किया है तो वो कमेंट में बता देना ताकि पता चल जाए, मुझे पक्का नहीं पता। क्लिक करते हैं, जैसे हम ई काउंसलिंग पे क्लिक करते हैं तो ये देखो यहाँ पर ये एक तरीके का रजिस्ट्रेशन का ही है मेरे हिसाब से। Then यहाँ पर आपको रोल नंबर लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है, लॉगिन करके उसके बाद शायद से आपको ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है ये फिल करना है। इसमें नीचे डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड भी आ रहा है तो ये भी देख लेना। तो जब ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगी ना आपकी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपकी काउंसलिंग हो, होगी और उसके बाद जिन भी बच्चों का merit list में नाम आया सिर्फ वही ये रजिस्ट्रेशन का फिल करेंगे। और ये फिल करने के बाद आपको काउंसलिंग अटेंड करनी है, जिसमें अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही होंगे तो आपके एडमिशन होने के पूरे चांसेस हैं, डॉक्यूमेंट अगर आपके सही होंगे तो, ठीक है। तो ये रहा उड़ीसा का। जो बाकी universities के बच्चे हैं उनके लिए क्या होगा, उन्होंने अभी रजिस्ट्रेशन करवा दी है, अब रजिस्ट्रेशन के बाद उनकी merit list आएगी जैसी इनकी पहले आ गई है। तो ये उड़ीसा का था, तो कुछ भी डाउट होता आप पूछ लेना, और ये ई काउंसलिंग के रिलेटेड बता देना अगर किसी ने ये फिल किया है तो, ठीक है। Then हम नेक्स्ट साइट पर चलते हैं।
ये साउथ बिहार की है, जो C U S P dot A C dot in है। यहाँ पर ऊपर ही आ जाता है ये रेड कलर में, इसको क्लिक करते हैं। जैसे ही इसको क्लिक करते हैं तो फिर इस तरीके से यहाँ पर नीचे जो है वो merit list शो होना स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे देखो सभी सब्जेक्ट्स की merit list है, तो इसमें भी जो सबसे पहला वाला है उस पर क्लिक करके देखते हैं, जो बी ए बी एड है, इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से ओपन होगा। लेकिन इसकी merit list में और उड़ीसा की merit list में ये फ़र्क है कि यहाँ वहाँ पर लिमिटेड बच्चे थे, यहाँ पर जितने भी बच्चों ने अप्लाई किया I think सभी के ही नाम दे दिए गए हैं। देखो यहाँ पर कितने सारे बच्चे हैं, ये अभी मैं थर्ड ही पेज पे पहुँची हूँ और हंड्रेड प्लस बच्चे हो गए हैं, ठीक है। तो जो सबसे जिसके अच्छे मार्क्स हैं, जो टॉप पे है फर्स्ट रैंक पे, वो है हमारे पास 85 मार्क्स, ठीक है। तो अगर यहाँ पर 30 सीट्स होंगी तो डेफिनेटली सिर्फ 30 बच्चों की ही सिलेक्शन होगी, जो है 61। इनमें से भी अगर कोई 10 बच्चे छोड़ देते हैं तो हमारी सिलेक्शन हो जाएगी 59 पे। तो बी ए बी एड का, B S C B Ed का, इनका Cut off वैसे भी हाई जाता है, तो अगर और कम पे भी कितना ही कम चले जाएंगे, तो एटलीस्ट जितने हंड्रेड टू हंड्रेड बच्चे तक जिनका रैंक है वो फिर अपने थोड़े चांसेस रखें, बट जो 200 के पीछे हैं उनके लिए तो बहुत मुश्किल है कि उनको जो है वो सीट मिल पाएगी। बट यहाँ पर एक चीज़ और है कि यहाँ पर अभी ये जो है इन्होंने कंबाइन दिया है, इन्होंने कैटेगरी वाइज नहीं दिया। तो बाद में जब merit list, proper merit list बनती है तो उसमें जनरल के लिए अलग से लिस्ट होती है, जैसे आपने उड़ीसा में देखा, ई डब्ल्यू एस के लिए अलग से बच्चे होते हैं, ओ बी सी के लिए अलग से बच्चे होते हैं। तो सपोज़ करो आपका नाम जो है वो नाइन्टी पे है सपोज़, लेकिन नाइन्टी के ऊपर जितने भी थे उनमें से कोई भी जो है वो ओ बी सी का नहीं था, ऐसा पॉसिबल नहीं है। I am just taking an example कि नाइन्टी पे आपका नाम है और आप ओ बी सी के फर्स्ट बच्चे हो, तो डेफिनेटली आपकी ओ बी सी में एडमिशन होगी ही होगी, ठीक है। उसी तरीके से अगर ऊपर से आपके टॉप फिफ्टी बच्चे हैं, ठीक है, फिफ्टी में आपका जो फिफ्टी, फिफ्टी में आपका नाम है बट वो एससी कैटेगरी में है और आपसे ऊपर कोई भी एससी नहीं है, तो आपकी एडमिशन होगी, या फिर एक दो है तो फिर भी होगी, क्योंकि एससी कैटेगरी में जितनी भी सीट्स होंगी फाइव और टेन, तो उनको तो मिलेंगी ही मिलेंगी ना एडमिशन, क्योंकि उनके लिए वो रिजर्व है। तो इसी तरीके का इशू रहता है। यहाँ पर ये इकट्ठे बनी हुई हैं बट टू हंड्रेड से नीचे मुझे लगता है बहुत कम चांस है, तो वो आप देख लेना। अगर उसके नीचे है तो मुझे नहीं लगता कि रजिस्ट्रेशन का कोई फ़ायदा है। जिनके तो बहुत ही पीछे है, थाउजेंड्स में है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो अगर आपको फिर भी मतलब बहुत ही कोई अच्छी किस्मत होगी आपकी तो एडमिशन मिलेगी, बाकी चांसेस बहुत कम है। तो अगर आप फिर भी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं आप कर, करवा सकते हैं, ताकि बाद में आपको गिल्ट ना हो कि मेरे को करवा देनी चाहिए थी, मेरा चांस था। तो कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि क्या पता कितने बच्चे एडमिशन छोड़ते हैं। तो जितने ज़्यादा बच्चे एडमिशन छोड़ेंगे आपके चांसेस उतने ही बढ़ जाएंगे। बट फाइव हंड्रेड से पीछे या थाउजेंड से पीछे तो आपको तो मुझे नहीं लगता रजिस्ट्रेशन का कोई फ़ायदा है, बाकी आपके ऊपर है। अगर आपको लगता है कि करवानी चाहिए तो आप करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की फ़ी लेकिन वापस नहीं होती है, तो वो आपकी मर्ज़ी है।
तो बाकी ये देख लेना। तो अब इसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन का लिंक आई थिंक ओपन हो जाएगा यहाँ पर, तो उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं इस यूनिवर्सिटी के लिए भी। तो मुझे लगता है कि इसका भी जो रजिस्ट्रेशन का जैसे ही पोर्टल ऑन होगा तो वो आपको मैसेज कर देंगे। तो आज जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ का अपडेट था वो यही था। जो पीएचडी के बच्चे भी मैसेज कर रहे हैं तो बच्चे आप खुद ऑफिशियल साइट पे चेक कर लो कि पीएचडी का कोई भी अपडेट आया है कि नहीं आया है, क्योंकि जब मुझे पता चलेगा तो मैं तो मैं बता दूंगी आपको नोटिफिकेशन के थ्रू। बट बहुत सारी आप खुद देख सकते हो कि मतलब एक इंडिविजुअल, एक अकेला इंसान कितनी ही साइट्स पे विजिट कर सकता है। और मतलब कई बार मैं खुद कंफ्यूज हो जाती हूँ कि जैसे मैंने बोला ना कि तमिलनाडु, गुजरात का, कर्नाटका और अभी मैंने केरल का बताया, इनके नोटिफिकेशन आया, रजिस्ट्रेशन नहीं आया। बट कई बार कंफ्यूजन हो जाती है, मैं कर्नाटका की जगह झारखंड भी बोल सकती हूँ, हालांकि मैं बहुत सोच सोच के बोलती हूँ झारखंड का भी नहीं आया, कर्नाटका का आया। बट कई बार क्या होता है नहीं याद रहता, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कई बार कंफ्यूजन हो जाती है। जैसे कि राजस्थान में थाउजेंड रजिस्ट्रेशन फ़ी है और आई थिंक उड़ीसा में थ्री हंड्रेड है, हंड्रेड है एंड पंजाब में भी कुछ इतनी है, बट मेरे को एग्जैक्टली नहीं याद। तो अब आप मेरे को पूछोगे मैम पंजाब की रजिस्ट्रेशन कितनी है, तो नहीं याद है क्योंकि बहुत सारी साइट्स होती हैं, कंफ्यूजन हो जाती है। फिर भी जितना मुझे याद रहता है उतना मैं बता देती हूँ। तो फिर भी अगर कुछ इधर उधर हो जाता है तो प्लीज़ थोड़ा समझा करो और कमेंट्स में भी एक दूसरे की हेल्प करने की कोशिश किया करो और Telegram group पे भी। तो जितना आपसे हो सके उतना दूसरों की हेल्प करो। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगती है तो इसको लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। अगर कुछ और डाउट रह जाता है आप कमेंट सेक्शन में पूछना, और बार बार एक ही चीज़ मत पूछना कि मैम इस यूनिवर्सिटीज़ का कब आएगा, इस यूनिवर्सिटी का कब आएगा। अगर कुछ ना कुछ आया आएगा तो मैं बता दूंगी ना। कुछ बच्चे तो बोल रहे हैं मैम इस यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ बोलो, बच्चे कैसे बोलूँ जब नहीं आया तो, ठीक है। तो वो थोड़ा आप खुद भी ऑफिशियल साइट पे देखो, कॉल करके पूछ लो, और अगर जब आएगा मैं बता ही दूंगी, ठीक है। बाकी कमेंट्स में एक दूसरे की हेल्प करते रहो। हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगती है उसको लाइक करना, और साथ में पहली बार हमारे चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस कर देना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।